नमस्कार दोस्तों, थर्टी मिनट जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लिया है तो कर लीजिए। इस तरह इस तरह की सीरीज हम आगे भी पूरी पूरी कंप्लीट करते रहेंगे, तो आप थोड़ा हमारा सपोर्ट करिए, हम आपका सपोर्ट करते हैं। किसी भी एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं तो इससे आप वीडियो देख लेंगे और उसके बाद आपको कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। बात कर रहे थे एक क्वेश्चन से शुरू करते हैं कि किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की पत्थर की मूर्ति प्राप्त हुई है? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, रंगपुर। तो आपको आंसर पता ही है इसका, पिछले वीडियो हम बता चुके हैं, हड़प्पा। मोहनजोदड़ो की बात करते हैं तो मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है? मृतकों का टीला। खोज करता है राखल दास बनर्जी, सन याद रखो 1922। स्थित कहाँ है? पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। इसमें मिलान करने के लिए आ जाता है, हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है, मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है। इस तरह के मिलान वाले क्वेश्चन आते हैं जो आपको ट्रिक के माध्यम से जो पूरा समरी वीडियो आ जाएगा उसमें हम आपको बता देंगे। अन्य नाम है प्रेतों का टीला, सिंधु सभ्यता का बगीचा, स्तूप टीला, अन्य नाम से भी ये जाना जाता है। और मिलता क्या है मोहनजोदड़ो से साक्ष्य? तो मलेरिया के साक्ष्य मिलते हैं, सर्वाधिक बाढ़ आने के साक्ष्य मिलते हैं, सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कौन सा था? मोहनजोदड़ो था। भूमध्य प्रजाति के सर्वाधिक लोग मिलते हैं। यहाँ पर विशाल स्नानागार कई बार क्वेश्चन आया वो मिला है। कांसे की नर्तकी की मूर्ति जो है प्रोटो ऑस्ट्रेलियाड प्रजाति, ये मूर्ति मिली है प्रोटो ऑस्ट्रेलियाड प्रजाति की तरह मिली। कितना सैड दिख रहा है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये है मोहनजोदड़ो स्थल और यहाँ पर मिला है ये विशाल स्नानागार। और ये देखिए आप, इसमें सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, इधर ये सीढ़ियाँ बनी हुई हैं और सामने की तरफ सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। ये आपके क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कितने तरफ सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। और इसके अलावा यहाँ पे मिलती है पशुपति महादेव की मोहर, एक दाढ़ी वाले साधु की पत्थर मूर्ति जो बिल्कुल मोदी जी की तरह दिख रही है, और सूती कपड़े के साक्ष्य अर्थात कपास का ज्ञान था इन लोगों को। और इसे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों को मिला के कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी। और ये गडरीवाल पाकिस्तान में है, उसके बाद का दूसरा सर्वाधिक बड़ा स्थल है। यहाँ से मिलते हैं गले हुए तांबे के ढेर। और ये देखिए मोहरें हैं, यहाँ पर ये कुछ लिखा हुआ है लिपि में। एक विशाल सभा भवन मिलता है, पुरोहित आवास और महाविद्यालय के भी प्रमाण मिलते हैं, महास्नानागार के प्रमाण मिलते हैं। जॉन मार्शल, जो सर जॉन मार्शल थे, उन्होंने विशाल स्नानागार को तत्कालीन विश्व का सबसे बड़ा आश्चर्य कहा था। हर एक घर में कुएं और स्नानागार के साक्ष्य मिलते हैं। सड़क को कर, पक्का करने का एकमात्र साक्ष्य भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त होता है। ये देखिए कुएं।
मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारती संरचना अन्नागार थी। चिमनी के भी साक्ष्य मिलते हैं, घोड़े के दांत के अवशेष मिलते हैं, सर्वाधिक मात्रा में मोहरें प्राप्त हुई। ये सारे क्वेश्चन है। एक वर्गाकार और सेल खड़ी से बनी हुई मोहर प्राप्त मिली, प्राप्त हुई है। दस मीटर चौड़े राजपथ का भी साक्ष्य मिला है। तो निम्न में से क्वेश्चन है, कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? विशाल स्नानागार, विशाल अन्नागार, सभा भवन और इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर क्या है? विशाल अन्नागार। अब कंफ्यूजन क्या होता है स्नानागार और अन्नागार में? तो सीधी सी बात है, नहाने के लिए ज़्यादा जगह चाहिए या अन्न रखने के लिए? तो अन्न रखने के लिए, तो इससे आपको याद कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि सिंधु शब्द क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता में वृहद स्नानागार पाया गया है मोहनजोदड़ो में, हड़प्पा में, लोथल में, कालीबंगा में। तो आंसर सिंपल सा है, मोहनजोदड़ो में, क्योंकि उसी की चर्चा चल रही है। हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? इन्हें अश्वमेघ यज्ञ की जानकारी थी, गाय उनके लिए पवित्र थी, इन्होंने पशुपति का सम्मान करना प्रारंभ कर दिया था, इनकी संस्कृति सामान्यतः स्थिर नहीं। सिंपल दिख रहा है, पशुपति को ये जानते थे, उनका सम्मान करना आरंभ कर दिया था। गाय उनके लिए कोई पवित्र नहीं थी, वो है वैदिक युग, उनका अलग सिस्टम, अश्वमेघ वैदिक संस्कृति वो अलग चीज़ है। इन्हें किसकी जानकारी थी? पशुपति की। अब आते हैं अगले स्थल के बारे में, लोथल। लोथल की खोज करता है रंगनाथ राव सन उन्नीस सौ तिरपन। ये स्थित है गुजरात में खंबात की खाड़ी के नज़दीक भोगवा नदी के किनारे। इसका अन्य नाम है लघु हड़प्पा या लघु मोहनजोदड़ो, यानी मिनी हड़प्पा या मिनी मोहनजोदड़ो भी कहते हैं किसको? लोथल को। ये नीचे स्थल है लोथल, समुद्र के किनारे है। और यहाँ से क्या है, लोथल में हमने बताया कि यहाँ पूर्वी टीले पश्चिमी टीले के रूप में नगरीय विभाजन की व्यवस्था थी ही नहीं। यहाँ पर मानव निर्मित, क्योंकि समुद्र के किनारे है तो बंदरगाह के अवशेष मिले हैं, बाजरे और चावल के साक्ष्य मिलते हैं, यहाँ पर अग्नि वेदिकाएं मिलती हैं, शतरंज के भी प्रमाण मिलते हैं और फारस की भी एक मोहर मिलती है। यहाँ पर एक साथ लोथल से एक साथ बीस समाधियां मिली हैं, इसलिए इसे मुर्दों का नगर भी कहते हैं। मृतकों का टीला अलग है, मोहनजोदड़ो है, और मुर्दों का नगर कौन सा है? लोथल। युग्म समाधियों के साक्ष्य मिलते हैं, यानी कि सती प्रथा जैसी व्यवस्था होगी जहाँ पर पति पत्नी एक साथ समाधान कर दिया जाता होगा। हाथी दांत का स्केल यानी कि पैमाना मिला है, पटरी जिसको हम बोलते हैं अपनी देसी भाषा में, वो मिली। आटा पीसने की चक्की के साक्ष्य मिलते हैं।
मक, मनका बनाने का कारखाना मिला है। मनका माने रत्न जैसे जो होते हैं पत्थर से और कांसे से, ऐसी कई चीज़ों से बनाए जाते हैं, उनको बोलते हैं बीट्स, यानी कि मनका बनाने का कारखाना मिला है। यहाँ पर रंगाई कुंड और कपड़ों की रंगाई के साक्ष्य भी मिले हैं। एक ममी का मॉडल भी प्राप्त हुआ जिससे यह पता चलता है कि इस सभ्यता के लोगों का संबंध मिस्र की सभ्यता के लोगों के साथ भी था। इसके अलावा यहाँ से मिलते हैं दो राक्षसों की चित्र वाली मोहर जो फारस के साथ संबंध को दर्शाता है। और यहाँ पर गोरिल्ला इंपॉर्टेंट है, गोरिल्ला और बारह सिंह के चित्र, बारह सिंगा के चित्र वाली मोहरें भी मिली हैं। एक बर्तन पर चालाक लोमड़ी और कौवे की कहानी के चित्र अंकित मिले, इंपॉर्टेंट है। और ये सब आपको मिलता है लोथल में। अब किसमें क्या इंपॉर्टेंट है ये ट्रिक बना के हम आपको बता दें। तो क्वेश्चन है, निम्न में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल यानी कि कपल समाधान का साक्ष्य मिलता है? तो आंसर है लोथल, हम जानते हैं। किस हड़प्पाकालीन स्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मछली दवाई चिड़िया एवं पेड़ के नीचे खड़ी लोमड़ी, जो अभी हमने कहा चालाक लोमड़ी और कौवे का चित्रांकन मिलता है, जो पंचतंत्र की लोमड़ी की कहानी के समान है, तो आंसर है लोथल। अब बात करें धौलावीरा, जो भी गुजरात में स्थित है, खोज करता थे जगतपति जोशी सन उन्नीस सौ सड़सठ। अब है क्या क्वेश्चन क्या आएँगे कि इन्हीं सभ्यताओं के जो जगह हैं, रोपड़, लोथल, धौलावीरा, इनके इनके खोज के क्रम भी आ सकते हैं मिलान करने में, या फिर इनके खोजकर्ता का क्रम आ सकता है, या फिर इनसे संबंधित कि कौन से साक्ष्य कहाँ मिले उनका क्रम आ सकता है। आपको वो देखना है, वो ट्रिक से आप जानेंगे। इसके बाद उत्खनन कर, खोज करता थे जगतपति जोशी उन्नीस सौ सड़सठ। इसके बाद विस्तृत उत्खनन करते हैं आर एस बिष्ट 1990 में, स्थित है गुजरात में कच्छ की खाड़ी के क्षेत्र में स्थित। ये मासर एवं मानहर नदियों के मध्य स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है। पहला है सबसे बड़ा स्थल भारत में, वो है हरियाणा का राखी गढ़ी, ये ऊपर है धौलावीरा, नीचे ये नीचे वाले इधर इस पोर्शन में क्या था लोथल, ऊपर था धौलावीरा। धौलावीरा में पत्थर से बना हुआ एक जलकुंड बना है जो कि उस समय की पत्थर स्थापत्य कला का सुंदर उदाहरण है। और यहाँ पर ये अभी हमने बताया था धौलावीरा, ये त्रिस्तरीय नगर योजना है, यानी कि पूर्वी, पश्चिमी और बीच में मध्यमा। पत्थर पर चमकीला पॉलिश देखने को मिलता है। घोड़े की कलाकृतियों के अवशेष भी मिले हैं। एक भव्य इमारत स्टेडियम के रूप में भी मिलती है धौलावीरा से। ठीक है, निचला शहर, मध्य शहर, दुर्ग और यहाँ पे स्टेडियम के भी साक्ष्य मिलते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा है।
तो क्वेश्चन है, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है धौलावीरा, लोथल, कालीबंगा और आलमगीरपुर में। तो इसका आंसर है धौलावीरा में उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। कालीबंगा, कालीबंगा कहाँ होगा? तो कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी, नदियों के मिलान भी आते हैं। तो कालीबंगा का अर्थ क्या है? काले रंग की चूड़ियां। खोज करता है अमलानंद घोष सन उन्नीस सौ तिरपन, उत्खनन करता है बी के थापड़ 1960 में। ये कालीबंगा राजस्थान में आप देख लीजिए। राखीगढ़ी हरियाणा में है। इसके बाद बनावली है, ऊपर हड़प्पा है, नीचे मोहनजोदड़ो है, बगल में कोट, कोटदीजी है, फिर चन्हूदड़ो है, धौलावीरा गुजरात, नागेश्वर और लोथल। ये स्थल हैं, आपको देख लेने चाहिए। इसके बाद कालीबंगा से क्या मिलते हैं? सात हवन कुंड मिलते हैं, ऊंट की हड्डियां मिलती हैं, जुते हुए खेत के साक्ष्य सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन, लकड़ी का हल ये भी पूछा जाता है, चना और सरसों की फसल, अलंकृत ईंटों के साक्ष्य, लकड़ी की पाइप, मेसोपोटामिया के मोहरों के समरूप बेलनाकार मोहरें यहाँ पर प्राप्त होती हैं, जैसा कि हमने पहले वीडियो में आपको बताया था। तो क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिलता है? कालीबंगा, चन्हूदड़ो, मोहनजोदड़ो, बनावली। तो ऑप्शन है आंसर कालीबंगा। इसके बाद आगे क्वेश्चन आते हैं, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ मिलता है? रोपड़, लोथल, कालीबंगा, बनावली। क्योंकि कालीबंगा की बात हो रही तो आंसर क्या होगा? कालीबंगा। चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो चांद खुला, हमने क्या कहा था, इसमें पूरा खुला खुला सभ्यता है। तो खोज करता है एन जी मजूमदार 1931 में, उत्खनन करता है अर्नेस्ट मैके 1935 में। स्थित है पाकिस्तान के सिंधु नदी के तट पर स्थित सिंध प्रांत में, ठीक है। चन्हूदड़ो एकमात्र ऐसा स्थल है जहां हड़प्पा सभ्यता के पतन के बाद झूकर झांगर नामक ग्रामीण एवं कृषि मूलक संस्कृति के विकास का साक्ष्य मिलता है चन्हूदड़ो से। और यहाँ पर मिलता है चंदा, तो चांद का मन के यानी कि बीट्स बनाने का कारखाना है। यहाँ पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के साक्ष्य भी मिले हैं, लिपस्टिक एवं कंघे के साक्ष्य मिलते हैं। एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ पर वक्राकार ईंटें मिली हैं, बाकी सब जगह आयताकार ईंटें मिली हैं, यानी कि घनाकार। यहीं से चार पहियों वाली गाड़ी, मिट्टी की एक मुद्रा पर तीन घड़ियालों घड़ियालों तथा दो मछलियों का अंकन है। वर्गाकार मुद्रा, दो नग्न नारियों का अंकन जो हाथ में एक एक ध्वज पकड़े हैं तथा ध्वज के बीच से पीपल की पत्तियां निकल रही हैं। मिट्टी के मोर की एक आकृति मिली है और इसमें कोई दुर्ग यानी कि चार दीवारी का कोई अस्तित्व नहीं है।
क्वेश्चन है, किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो और लोथल। तो आंसर है चन्हूदड़ो। बनावली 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 जो है वो हरियाणा के हिसार ज़िले में स्थित है। खोज करता है इसके आर एस बिष्ट सन उन्नीस सौ चौहत्तर में। बनावली में जल निकास प्रणाली जो सिंधु सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी वो थी ही नहीं। किसमें? बनावली में। क्यों? वो तो बने ही नहीं। याद रखने का तरीका है, हर जगह बनी हुई है, यहाँ पे बनावली बनी नहीं। सड़कें यहाँ पर ना तो सीधी मिलती हैं, ना एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं। एक मकान में वाश बेसिन यानी कि धावन पात्र लगा हुआ मिला है। मिट्टी का बना हल खिलौने के रूप में मिला है। जौ के दानों का साक्ष्य मिला है। पकी मिट्टी से निर्मित मोहरों के साक्ष्य और तांबे की कुल्हाड़ी भी मिलती है बनावली से। ये खिलौना मिला है बैलगाड़ी की तरह। अब बात करें जम्मू की, तो जम्मू में स्थित है मांडा। मांडा सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल है भारत में और इस चिनाब नदी के तट पर स्थित है। हरियाणा की बात करें तो हरियाणा का राखीगढ़ी भारत में हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा स्थल है, ये क्वेश्चन है। इसके अलावा इससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि हरियाणा के हिसार जिले में कुनाल से, कुनाल नामक जगह जगह से चांदी की दो मुकुट भी प्राप्त हुए। ठीक है, ये राखीगढ़ी, जींद, हंसी, ये हिसार, हरियाणा। अब आगे लिखते हैं, भारत में चांदी, क्वेश्चन है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? हड़प्पा संस्कृति में, पश्चिमी भारत की ताम्र पाषाण संस्कृति में, वैदिक संहिताओं में और चांदी की आत्ममुद्राओं में। तो हड़प्पा संस्कृति में हमको मिल जाते हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश के बागपत में सनौली से 125 कब्रों का साक्ष्य मिलता है और प्रत्येक शव को उत्तर से दक्षिण दिशा में दफनाया गया। इसमें क्वेश्चन बनता है कि शव का मुख किस तरफ था, सर किस तरफ था, तो वो उत्तर की तरफ था और पैर थे दक्षिण की तरफ। सनौली से ही जानवरों की हड्डियों के साक्ष्य मिलते हैं, जिससे यह स्पष्ट होता है कि सिंधु सभ्यता के लोग मांसाहारी थे। और मेरठ जिले में स्थित आलमगीरपुर हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल है। आलमगीरपुर किस नदी के किनारे स्थित है? हिंडन नदी के किनारे स्थित है। और हिंडन किसकी सहायक नदी है? वो है यमुना की सहायक नदी। इससे क्या स्पष्ट होता है कि हड़प्पा सभ्यता का मैक्सिमम विस्तार उस समय यमुना नदी तक है। चूंकि गंगा नदी यमुना के पूर्व में स्थित है, इसका मतलब यह हुआ कि ऑप्शन अगर बना दें कि हड़प्पा सभ्यता गंगा नदी के तट तक विस्तृत थी, जी नहीं, केवल यमुना नदी के तट पर विस्तृत थी। गुजरात की बात करें तो गुजरात एक ऐसी जगह है जहां पर सिंधु घाटी सभ्यता के सर्वाधिक स्थल प्राप्त हुए हैं। सुरकोटडा, धौलावीरा और देसलपुर गुजरात में कच्छ की खाड़ी के क्षेत्र में स्थित हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सुरकोटला में घोड़े का कंकाल प्राप्त हुआ है। अब घोड़ा चिल्लाता है, आवाज़ निकालता है, तो आप ये याद रखना वो सुर सुर निकालता है, तो सुरकोटडा घोड़े का कंकाल प्राप्त हुआ है। इसके अलावा लोथल तथा सुरकोटडा हड़प्पा के एकमात्र ऐसे स्थल हैं जो एक ही चार दीवारी से घिरे हुए हैं।
मतलब दोनों अलग अलग स्थल हैं जिनमें एक ही चार दीवारी है, दो नहीं, ठीक है। और गुजरात का सुरकोटडा और राजस्थान का कालीबंगा एकमात्र ऐसे स्थल हैं जिनका पतन भूकंप से माना जाता है। गुजरात का एक हड़प्पाई स्थल रंगपुर है, वो भाबर नदी के तट पर है, सौराष्ट्र अथवा काठियावाड़ क्षेत्र में स्थित है। वहाँ से धान की पराली के साक्ष्य भी मिलते हैं। तो क्वेश्चन है स्वतंत्रोत्तर यानी कि स्वतंत्रता के बाद भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई? आंसर है गुजरात। ये तो सिंपल है। महाराष्ट्र की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे दक्षिणतम स्थल दैमाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। दैमाबाद गोदावरी की सहायक प्रवरा नदी के तट पर स्थित है और दैमाबाद से प्राप्त हुआ है तांबे का रथ। क्वेश्चन है, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो आंसर है दैमाबाद। हड़प्पा के काल के तांबे का रथ, अब बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तान में बलूचिस्तान प्रांत, सिंध प्रांत और पंजाब प्रांत से आपको मिलते हैं हड़प्पाई स्थल। तो पूरी हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूरी की बात करें तो सबसे बड़ा स्थल पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में गनेरी वाला है और सिंध प्रांत के कोट दीजी से एक अलंकृत खंबे के साक्ष्य मिले, इंपॉर्टेंट है, कोट दीजी से एक डिजाइंड खंबे के साक्ष्य मिलते हैं। और ये उल्लेखनीय है कि अलंकृत ईंट के साक्ष्य भारत में कहाँ मिले हैं? कालीबंगा से, ठीक है। और अलंकृत खंबे के साक्ष्य मिलते हैं कोट दीजी पाकिस्तान सिंध प्रांत। और कोट दीजी से पत्थर के तीर भी प्राप्त हुए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अब क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? चन्हुदड़ो, कोट दीजी, सोहगौरा और देशलपुरा। तो आपका आंसर है सोहगौरा स्थल नहीं है, बाकी चन्हुदड़ो, कोट दीजी और देशलपुरा हड़प्पाई स्थल है। आगे बात करते हैं कि कहाँ से और क्या प्राप्त हुआ है, तो सिंध प्रांत के आमरी से बारहसिंगा के साक्ष्य मिलते हैं और सिंधु घाटी सभ्यता के ज्ञात स्थलों में से अली मुराद एकमात्र ग्रामीण स्थल है और वो कहाँ स्थित है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत। क्योंकि एकमात्र है इसलिए आपको याद रखना है कि अली मुराद जो है वो एकमात्र सिंधु सभ्यता का ग्रामीण स्थल है जो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। सिंध प्रांत के जुरी दड़ों से स्टेडियम के साक्ष्य मिलते हैं। सिंध प्रांत का अलादीनो नामक एक ऐसा बंदरगाह स्थल है जो अरब सागर और सिंधु नदी के संगम तट पर स्थित है। कौन सा? अलादीनो। इसके अलावा बलूचिस्तान प्रांत में स्थित नौसारों से सिंदूर के भी साक्ष्य मिले हैं। अरब सागर के तट पर स्थित बंदरगाही नगर कौन सा था? बालाकोट। उससे सीप उद्योग के, तो सीप उद्योग के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? बालाकोट से। और सोतकांडो सादी कौर नदी के तट पर स्थित एक बंदरगाह नगर है। सोतका को शादी कौर नदी के तट पर स्थित कौन सा है? बंदरगाह नगर है। दास्क नदी के तट पर स्थित सुतकांगे डोर सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पश्चिमी स्थल है। यह भी एक क्वेश्चन बनता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? सुरकोटडा, लोथल, बालाकोट और कोटदीजी में। तो आपका आंसर है कोट दीजी। लोथल, गुजरात, सुरकोटडा और बालाकोट ये तो सिंधु समुद्र तट पर स्थित है। सिंधु और सिंधु नदी और समुद्र के कुछ संगम पर स्थित हैं, कुछ केवल समुद्र अरब सागर पर स्थित हैं, बाकी इस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन बनते हैं। अब बात करते हैं नदी तट पर स्थित प्रमुख हड़प्पाई स्थलों की बात करें तो सिंधु नदी के किनारे स्थित है मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, आमरी, अली मुराद, अलादीनी, कोटदीज। चिनाब नदी मांडा, आपको क्या याद करना है? सिंगल सिंगल याद कर लो, बाकी सिंधु। चिनाब नदी पे मांडा, रावी नदी हड़प्पा, सतलज नदी रोपड़, घग्गर सरस्वती नदी बनवाली, राखीगढ़ी, कुनाल और कालीबंगा। घग्गर सरस्वती नदी किनारे आपको देखना है तो हरियाणा में बहती है और राजस्थान में तो बनवाली, राखीगढ़ी, कुनाल, कालीबंगा। सतलज रोपड़ नदी देखी रोपने लग गए, रावी हड़प्पा, चिनाब मांडा और बाकी सब सिंधु नदी के किनारे। भोगवा नदी के किनारे है लोथल, हिंडन नदी के किनारे है आलमगीरपुर, ताप्ती नदी के किनारे है मालवन, भादर नदी के किनारे है रंगपुर, गोदावरी नदी के किनारे है दैमाबाद, दास्क नदी के किनारे है सुतकांगेडोर, शादीकौर नदी के किनारे है सोतका कोह और किम नदी के किनारे है मेघम। अब इस तरह से आपको सुमेलित करना है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा और किस किस नदी के किनारे स्थित हैं आप देख सकते हैं। तो हड़प्पा, रावी, मोहनजोदड़ो, सिंधु, लोथल, भोगवा और कालीबंगा, घग्गर। हड़प्पा, रावी और मोहनजोदड़ो, सिंधु। तो H R M S, H R M S ऐसे याद रखो, हड़प्पा, रावी, इन्हीं में कंफ्यूजन होता है ना, तो एच आर और एम एस, महेंद्र सिंह याद रख लेना। तो मोहनजोदड़ो और सिंधु नदी और हड़प्पा एच आर है तो हड़प्पा रावी नदी, बस। बाकी आपको याद होंगे लोथल, भोगवा और कालीबंगा हमने बताया कि राजस्थान में है तो घग्गर नदी के किनारे ही स्थित होंगे। अब बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का नगर नियोजन किस प्रकार का था। तो सिंधु घाटी की सबसे प्रमुख विशेषता थी नगर तथा भवनों भवनों का योजनाबद्ध तरीके से निर्माण, और ऐसी कोई विशेषता उस समय की किसी भी सभ्यता में नहीं थी, यहाँ तक कि मेसोपोटामिया सभ्यता, मिस्र सभ्यता और वांगो सभ्यता कहीं पे भी नहीं थी। इसके अलावा नगर पूर्वी तथा पश्चिमी दो भागों में स्थित थे। पश्चिमी भाग को दुर्ग टीला और पूर्वी भाग को नगर कहा जाता था। दुर्ग टीला ऊँचा मगर छोटा भाग होता था और पूर्वी भाग हमने बताया कि बड़ा और नीचा भाग होता था और पश्चिमी भाग में प्रभुत्वशाली लोग रहते थे और नगर में काफ़ी अधिकारी और कर्मचारी रहते थे। तो राजकीय व्यक्तियों के रहने के कारण वर्तमान तरह की सुरक्षा का विशेष ध्यान रखा जाता था। पश्चिमी भाग में प्रशासनिक वर्ग रहने के कारण ये अधिक ऊंचाई पर स्थित होता था ताकि युद्ध अथवा बाढ़ जैसी स्थिति में यह सुरक्षित रहे। सुरक्षा के दृष्टिकोण से इस भाग की चार दीवारी भी की जाती थी। पूर्वी भाग में सामान्य जनता का निवास था।
और ये था सुनियोजित शहर और दुनिया का पहला ड्रेनेज सिस्टम। दुर्ग टीला या गढ़ी टीला, इसके चारों चार दीवारी और ये नगर। सड़कें तथा नालियों की बात करें तो सिंधु सभ्यता में सड़कों का निर्माण अत्यधिक वैज्ञानिक ढंग से किया गया था। सड़कों की ग्रिड प्रणाली उस समय विद्यमान थी। सड़कें सीधी रेखा में थीं और एक दूसरे पर समकोण पर काटती थी। बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। इस प्रकार प्रत्येक नगर अनेक खंडों में विभाजित हो जाता था। एक मुख्य सड़क नगर के बीच से उत्तर से दक्षिण एवं मुख्य सड़क पूर्व से पश्चिम की ओर, यानी कि उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम हो गया समकोण, उसकी ओर जाती थी। दोनों मुख्य सड़कों की चौड़ाई लगभग तीन मीटर, ये आपको फैक्ट याद रखना है कि दोनों मुख्य सड़कों की चौड़ाई लगभग तीन मीटर होती थी, लेकिन मोहनजोदड़ो में एक दस मीटर चौड़ी मुख्य सड़क भी मिली है, जिसको क्या कहा जाता है, राजमार्ग। दोनों सड़कें, मुख्य सड़कों के आधार अन्य गलियाँ अथवा छोटी सड़कें भी थीं और जो मुख्य सड़कों पर जाके खुलती थीं और दोनों मुख्य सड़कों गलियों के दोनों किनारे पे, अब ऑप्शन में आप दे दे देगा कि एक किनारे पे मकान होते थे, जी नहीं, दोनों किनारे पे मकान बने होते थे। लेकिन इम्पोर्टेंट पॉइंट आ गया ये लास्ट पॉइंट कि मकानों का जो मुख्य द्वार होता था, मेन गेट, वो सड़कों के विपरीत दिशा में होता था। जैसे आजकल होता है ना फ्रंट पे, रोड के फ्रंट पे, तो उस समय क्या होता था कि रोड के बैक साइड में, पीछे के साइड में घरों के दरवाजे खुलते थे। ये देखिए मेन सड़कें हैं, समकोण पर काट रही हैं, घर और ये दरवाजे, ये ये दिख रहे हैं, ये दरवाजे पीछे की तरफ खुल रहे हैं। और ऐसा माना जाता है कि ऐसा किया जाता होगा ध्वनि प्रदूषण से बचने के लिए। लेकिन अपवाद स्वरूप लोथल में ऐसे, ये अपवाद जहाँ पर आ जाए वो इंपॉर्टेंट है, लोथल में ऐसे मकान मिले हैं जहाँ का निकास द्वार मुख्य सड़कों पर होता था। सड़क मुख्यतः कच्ची बनी होती थी, लेकिन मोहनजोदड़ो में पक्की ईंटों की सड़कों के होने के साक्ष्य मिले हैं, जो राजमार्ग मिला है दस मीटर का वहाँ। सड़कें कच्ची होने के बावजूद साफ सफाई का पर्याप्त उस समय ध्यान रखा जाता था। सड़कों के किनारे छायादार वृक्ष लगाए जाते थे। सड़कों के दोनों ओर गंदे जल की निकासी के लिए पक्की नालियों की व्यवस्था भी थी और गलियों के किनारे पर छोटी-छोटी नालियों का निर्माण किया जाता था। इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन में दे देगा, खुली होती थी जो नालियाँ ढकी होती थी। प्रत्येक मकान की नाली गली की मुख्य नाली से जुड़ी होती थी और प्रत्येक मुख्य नाली एक बड़ी नाली से जुड़ी होती थी और इन नालियों में थोड़ी थोड़ी दूरी पर मेन होल बनाए जाते थे ताकि नालियों की सफाई हो सके। यानी कि जो आजकल बड़े शहरों में व्यवस्था है वो वहाँ व्यवस्था पहले ही थी और सभी छोटी बड़ी नालियाँ अंत में जाकर एक बड़े नाले में जाकर मिल जाती थी। भवनों की बात करें तो सड़कों एवं नालियों की तरह मकान भी सुनियोजित थे। मकान कच्चे और पक्के दोनों प्रकार की ईंटों से निर्मित थे। इंपॉर्टेंट है, कच्चे और पक्के दोनों प्रकार की ईंटों से निर्मित थे। आवश्यकता एवं क्षमता के अनुसार मकान बहुमंजिली यानी कि दो मंजिल तक भी होते थे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और दो मंजिली मकानों में सीढ़ियाँ भी बनी होती थी और प्रत्येक घर में जल की पूर्ति के लिए एक कुआँ होता था।
रसोई के अलावा घर में आँगन, स्नानागार, शौचालय भी बने होते थे। आँगन जो है वो कच्ची ईंटों से बना होता था, लेकिन कालीबंगा में आँगन पक्की ईंटों से बने हुए और अलंकृत ईंटें कहाँ मिली हैं? कालीबंगा से, ठीक है। और मोहनजोदड़ो में स्नानागार और शौचालय एक साथ बने हुए मिले। अटैच लैट बाथ का सिस्टम था जो वर्तमान प्रणाली के अनुरूप है। कहाँ पर? मोहनजोदड़ो। कई मकान चबूतरे पर भी बने हुए थे, संभवतः यह बाढ़ व वर्षा की स्थिति से बचने के लिए किए गए होंगे। और मकान मुख्यतः आयताकार होते थे, आयताकार होने की वजह से इसमें कोई जटिल तकनीकी के उपयोग नहीं, वृत्ताकार में जटिल तकनीकी चाहिए। इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग इंग्लिश बॉन्ड पद्धति इंटरलॉकिंग के आधार पर किया जाता था। रिसाव रोधी ईंटें बनाने के लिए, यानी कि पानी का रिसाव ना हो, ईंटों पर जिप्सम का प्रयोग किया जाता था। इस तरह से बनाई जाती थी दीवारें। अब बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की सामाजिक स्थिति के बारे में। तो प्राचीन, चूँकि सिंधु घाटी सभ्यता की अभी तक लिपि को नहीं पढ़ा जा सका है, इसलिए सिर्फ अनुमान लगाए गए हैं, प्रामाणिक रूप से एग्जैक्टली नहीं किया जा सकता है। लेकिन ये कहा जा सकता है कि उस समय जाति व्यवस्था अथवा वर्ण व्यवस्था के कोई भी प्रमाण नहीं मिले हैं और प्राप्त अवशेष जैसे घरों के आकार में अंतर और पूर्वी पश्चिमी टीले, इसके आधार पर यह बताया जा सकता है कि जो दुर्ग टीला था यानी ऊँचे टीले थे, उसमें समाज का पुरोहित वर्ग रहता था। दुर्ग टीला चार दीवारी से घिरा होता था, निश्चित तौर पर यह समाज का प्रतिष्ठित वर्ग हुआ करता था। और ये भी पता चलता है कि समाज दो भागों में बटा, बटा था, अमीर और गरीब, ना कि वर्ण विभाजन था। और इसी प्रकार कुछ मकानों में पाँच से अधिक कमरे प्राप्त हुए और कुछ में से केवल दो ही कमरे प्राप्त हुए हैं और कुछ मकान बहुमंजिले यानी कि दो मंजिले भी मिले हैं, यानी कि कुछ व्यक्तियों की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी होगी जो उस समय के जमींदार सरदार वगैरह रहे होंगे। अब आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी उचित समतावादी, दास श्रमिक आधारित, वर्ण आधारित, जाति आधारित। तो उचित समतावादी सब कुछ बढ़िया बढ़िया था। वेशभूषा की बात कर लेते हैं तो सिंधु सभ्यता में सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र पहने जाते थे और लोथल से, लोथल याद रखना है, लोथल से कपड़ों की रंगाई हेतु रंगाई का कुंड मिला है, जबकि मोहनजोदड़े में सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं। सूती कपड़े सादे भी मिले, इसके साथ साथ उन पर कढ़ाई भी मिली है। और मोहनजोदड़ो में एक तीन पतिया सॉल ओढ़े हुए ध्यानमग्न योगी के भी साक्ष्य मिले। इस तरह से मोदी जी की तरह ये ओढ़े हुए हैं, उसके साक्ष्य हमें मिलते हैं। अमीर लोग सोने, चांदी, हाथी दांत, कीमती मोतियों से बने आभूषण भी पहनते थे और निर्धन लोग तांबे, हड्डियों, पत्थर और मिट्टी के जेवर पहनते थे। चनहुदड़ो से अब चाँद है तो लिपस्टिक और हाथी के दांत से बने कंघे के साक्ष्य मिलेंगे, यानी कि श्रृंगार भी करते थे और उत्खनन में तांबे का दर्पण भी प्राप्त हुआ है।
हड़प्पा से श्रृंगारदान, मोहनजोदड़ो से चांदी की चूड़ियाँ प्राप्त हुई। कालीबंगा से हाथी के दांत की चूड़ियाँ प्राप्त हुई हैं। हड़प्पा सभ्यता में काजल लगाने के भी साक्ष्य मिले हैं। काजल के साक्ष्य मिले तो काजल लगाते ही होंगे और क्या करते होंगे, काला टीका थोड़ी लगाते होंगे। बलूचिस्तान के नौसारों से सिंदूर के साक्ष्य मिले हैं। इससे यह पता चलता है कि उस समय स्त्रियाँ भी श्रृंगार करती होंगी। मोहनजोदड़ो से ध्यान में मग्न साधु की एक मूर्ति मिली है जिसके दाढ़ी है लेकिन मूछ नहीं है। इसका मतलब क्या है, सेविंग वगैरह भी करते ही होंगे, मतलब समझ रहे हो, एकदम एक्सपर्ट समाज था। महिलाओं की स्थिति की बात कर लें तो उत्खनन के दौरान स्त्री की टेराकोटा की मूर्तियाँ अधिक प्राप्त हुई हैं, जिससे यह पता चलता है कि उस समय का समाज जो था वो मातृसत्तात्मक था। उदाहरण के लिए हड़प्पा से एक ऐसी मूर्ति प्राप्त हुई है जिसमें एक स्त्री के गर्भ से पौधे को निकलते दिखाया गया। कहाँ से? हड़प्पा से। अतः वहाँ से यह पता चलता है कि उस समाज में स्त्री को उर्वरता और शक्ति की देवी के रूप में पूजा जाने लगा था। हालाँकि सती प्रथा के भी साक्ष्य मिले हैं जो उस समाज की गलत बातों को भी दर्शाता है। उदाहरण के लिए लोथल में तीन युग्म सवा-, समाधान यानी तीन के एक साथ, अ, मोर्चरी मिली है और कालीबंगा से एक युग्म समाधान के साक्ष्य मिले हैं। संभवतः बहुविवाह और पर्दा प्रथा इस काल में नहीं थी। अब खान पान की बात कर लेते हैं तो सिंधु सभ्यता के लोग शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। हड़प्पा से गेहूँ और जौ मिले हैं, बनवाली से जौ मिला है, कालीबंगा से सरसों और चने मिले हैं, लोथल तथा रंगपुर से धान मिला है, लोथल से ही बाजरे और आटा पीसने की चक्की के साक्ष्य मिले हैं। हड़प्पा में प्राप्त हुए विशाल अन्नागारों के अवशेष स्पष्ट करते हैं कि अनाज को सुरक्षित रखने का भी तरीका था। इसी प्रकार सनौली से जानवरों की आधी जली हुई हड्डियाँ प्राप्त होती हैं, जिससे स्पष्ट होता है कि सिंधु सभ्यता के लोग मांस का सेवन भी करते थे। हालाँकि मदिरा पान के बारे में अभी कोई स्पष्ट जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। इसके बाद आगे इनके आ, बात करेंगे मनोरंजन की कि मनोरंजन कैसे करते थे। तो मनोरंजन के समय शिकार करना, मछली पकड़ना, पशु पक्षियों की लड़ाई करवाना, शतरंज, शतरंज याद रखना, ढोल मजीरा, नृत्य गीत गाना, जुआ खेलना आदि मनोरंजन के प्रमुख साधन थे। इसके अलावा खिलौने भी मिले जिसमें तांबे की एक गाड़ी, मोहनजोदड़ो से कांसे की नर्तकी की मूर्ति, लोथल से शतरंज, बनवाली से खिलौने के रूप में मिट्टी से बने हल्के साक्ष्य आदि तत्कालीन समाज के मनोरंजन के साधनों पर ध्यान देते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आगे की अगले वीडियो में।